तो हेलो दोस्तों यार के सबसे लोग कल ही दोस्तों यहाँ पर जो एथर की तरफ से New update देखने को मिलता है, वहाँ पर वो बोलते हैं कि हमने जो न्यू मॉडल लॉन्च किया जिसमें आपको तीस हजार का डिस्काउंट देखने को मिल जाता है, जो कि बेस वेरिएंट बोला जाएगा। लेकिन दोस्तों तीस हजार कम किए, बट जो ऑडियंस को जो है तीस हजार कम करने के बाद जो मिल रहा है वो आप जो है देखने के बाद जो है शॉक हो जाओगे। इतनी कमियां इन्होंने डाली है जो कि यार मेनली जो एक कमी ऐसी है जिसके हिसाब से कस्टमर जो है प्रो मॉडल की तरफ ही जाता है, बेस मॉडल लेना सही नहीं रहता। दोस्तों यार अगर आप लेने का सोच रहे हो कि यार 98,000 वाला वेरिएंट लेना ही सही रहेगा, तो आज के इस वीडियो को एंड तक जरूर देखना, डिटेल एक्सप्लेन करने वाले इस वीडियो को देखने के बाद आपको जो है पूरे डाउट क्लियर करने की हम कोशिश करने वाले हैं। सबसे पहले गाइस देखने दिखाने में लुक वगैरह सेम ही रहने वाला है, मोटर बैटरी जो रहने वाली है उसमें कुछ ना कुछ लॉक रह सकता है, बट वो अभी तक जो है कंपनी ने मेंशन नहीं किया है। बट मोटर बैटरी लुक्स वो एक्चुअली सेम ही रहने वाला, जो कि डेटा शीट में उन्होंने मेंशन किया है। तो चलिए फर्स्ट पॉइंट के बारे में बात करते हैं, वो पॉइंट आपको देखने को मिल जाता है चार्जिंग टाइम का। जी हाँ गाइज, मेनली यार चार्जिंग टाइम मतलब यार पंद्रह घंटे आपको जो है फुल चार्ज होने में आपको जो है घर पर टाइम लगने वाला है, जो कि यार किसी आदमी को ये पसंद नहीं आने वाला है। सबसे पहले गाइज इंडिया में फर्स्ट टाइम ऐसा इन्होंने बोला है कि यार पंद्रह घंटे जो है होम चार्ज में लगने वाले हैं फुल चार्ज होने के लिए, जो कि जीरो टू एटी की बात करें तो बारह घंटे पंद्रह मिनट में हो जाता है, बट जीरो टू हंड्रेड की बात करें तो पंद्रह घंटे बीस मिनट यहाँ पर जो है फुल चार्ज होने के लिए लगने वाला है। एग्जाम्पल अगर आप जो है रात को आठ बजे अपने electric scooter को चार्ज पे लगाते हो तो सुबह के ग्यारह साढ़े ग्यारह तक जो है आपको फुल चार्ज होने के लिए टाइम लग सकता है, जो कि यार मेरे हिसाब से तो मतलब यार सबसे कुछ अलग ही किया है Ather Energy ने। अगर प्रो मॉडल की बात करें तो एथर की प्रो मॉडल में आपको जो है पांच घंटे चालीस मिनट में फुल चार्ज हो जाता है। वन लाख रुपए देकर जो है इतना अच्छा आपको फायदा देखने को नहीं मिलने वाला है। अगर बेस मॉडल की प्राइस जो है सेवेंटी थाउजेंड तक रखती है कंपनी तो उसमें हम बोल सकते हैं कि यार अच्छा है पंद्रह घंटे मतलब वैल्यू फॉर मनी है, बट नाइन्टी एट थाउजेंड रुपए देकर जो है इतना टाइम दे रही है कंपनी चार्जिंग के लिए, तो मेरे को नहीं लगता कि यार ये जो है सही किया है Ather Energy ने। सबसे बड़ा Disadvantage तो यही होने वाला है। बात करते हैं नेक्स्ट पॉइंट के बारे में, Disadvantage के बारे में। इसमें आपको राइडिंग मोड जो देखने को मिलने वाले हैं, प्रो वाले मॉडल में जो है आपको पांच मोड देखने को मिल जाते हैं, बट बेस वाले मॉडल में डिफॉल्ट एक ही मोड देखने को मिलने वाला है। उसमें कितनी स्पीड रहेगी, कितने टॉप स्पीड पर जा सकता है, कितने स्पीड पर जो लॉक वगैरह रह सकता है, वो अभी तक इन्होंने क्लियरली मेंशन नहीं किया है। बट डेफिनेटली गाइज आपको इसमें जो लॉक देखने को मिलने वाला है, जो कि हर कस्टमर को लगने वाला है कि तीस हजार रुपए हम जो है एक्स्ट्रा डाल के जो है प्रो की तरफ ही जाते हैं। अगर हम ओला की बात करें जो कि इस बजट में आता है, उसमें काफी मोड्स देखने को मिल जाते हैं, बट मेरे हिसाब से इसमें रेंज ज्यादा इन्होंने बताई तो मोड्स भी आपको कम ही मिलने वाले हैं। बात करते हैं नेक्स्ट पॉइंट के बारे में, वो आपको जो ब्लूटूथ कनेक्टिविटी हो गई, लोकेशन ट्रैकिंग हो गया एंड न्यू जनरेशन के जो भी कुछ फीचर्स आपको इस प्राइस में जो मिलते हैं वो सब यहाँ पर जो खत्म होने वाले हैं। मतलब आपको electric scooter दिखने दिखाने में भी अच्छी लगेगी, बट इसमें फीचर्स वगैरह जो है ओल्ड जनरेशन के फीचर्स रहने वाले हैं, जो कि इस प्राइस के हिसाब से अच्छे नहीं है। जी हाँ गाइस, मैं फिर से बोल रहा हूँ कि अगर बेस वाले मॉडल की प्राइस जो है सत्तर हजार तक रहती थी तो हम बोल सकते थे कि यार इन्होंने अच्छा काम किया, बट आपको जो है ओल्ड जनरेशन वाली आपको जो है फीचर्स वगैरह देखने को मिलने वाले हैं। नेक्स्ट Disadvantage देखने को मिल जाता है वारंटी के बारे में। वारंटी की बात करें तो आपको जो है बेस वाले मॉडल में तीन साल की वारंटी या तीस हजार किलोमीटर तक की वारंटी देखने को मिल जाती है, जो कि हम प्रो वाले मॉडल की बात करें तो प्रो वाले मॉडल में आपको जो है पांच साल की वारंटी या साठ हजार किलोमीटर तक की वारंटी देखने को मिल जाती है। अगर उन्होंने बोला है कि सेम battery है सेम मोटर है तो यार वारंटी आपने क्यों कम की है, वो यार इन्होंने तो कम करनी नहीं चाहिए थी, क्योंकि यार इनका जो है मेनली जो फोकस है कि दिखाने में ये बोल रहे हैं कि हम जो है बेस वाला मॉडल लॉन्च किया है, बट सभी कस्टमर को जो है अट्रैक्टिव कर रहे हैं कि आप जो है प्रो वाला मॉडल ही ले लीजिए तीस हजार एक्स्ट्रा डाल के। एंड नेक्स्ट Disadvantage के बारे में बात करते हैं, आपको हिल होल्ड नहीं मिलने वाला है, डिस्प्ले जो मिलने वाला है ग्रे स्केल डिस्प्ले देखने को मिलने वाला है, जो कि प्रो में आपको मल्टी कलर्स वगैरह देखने को मिल जाते हैं। एंड प्रो में इन्होंने गाइस काफी और भी फीचर्स वगैरह इन्होंने ऐड किए, जैसे कि काफी फ्रेंड जो है इसमें आईपीएल वगैरह भी देख रहे हैं स्क्रीन में, इसलिए यार कस्टमर को अंदर से लगता है कि यार प्रो वाला मॉडल ही हमें लेना चाहिए, इसलिए डिस्प्ले में आपको कुछ और आपको अदर जो है अट्रैक्टिव करने वाले फीचर्स बेस वाले मॉडल में देखने को नहीं मिल जाते। ना ही कुछ आप इसमें डॉक्यूमेंट्स रख सकते हो, कुछ भी आप यहाँ पर जो है न्यू जनरेशन के हिसाब से कुछ भी यूज नहीं कर सकते हो। एंड एक और पॉइंट गाइस कि एथर एनर्जी की तरफ से जो एथर ग्रिड एक्सेस मिलता है उस पर इन्होंने जो है अभी इनके डेटा सेट पर इन्होंने क्लियरली मेंशन नहीं किया है कि वहां पर वो अवेलेबल रहेगा बेस वाले मॉडल के लिए या नहीं रहेगा। बट अगर एथर ग्रिड एक्सेस इनको मिलता है बेस वाले मॉडल के लिए तो अच्छी बात हो सकती है, अगर नहीं मिलता तो गाइस मेरे हिसाब से जो है नाइन्टी एट थाउजेंड रुपीज आपको जो है बेस वाले मॉडल में इन्वेस्टमेंट करना सही नहीं रहने वाला है, क्योंकि यार मेनली जो है मेरे को सबसे बहुत ही बड़ी कमी लगी जो कि यार इनके चार्जिंग टाइम जो कि पंद्रह घंटे इन्होंने मेंशन किया है। सो गाइस फाइनल बात करें कि दोनों में से कौन सा आपको लेना चाहिए। अगर आपका बहुत ही ज्यादा बजट टाइट है तो आप जो ओला की तरफ या किसी और इलेक्ट्रिक की तरफ जा सकते हो। मैं ओला की नहीं बात कर रहा हूँ, आप किसी भी electric scooter की तरफ जा सकते हो। अगर आपका बजट थोड़ा सा इंक्रीज कर सकते हो तो आप जो प्रो वाला पैक वाला मॉडल आप ले सकते हो। बेस वाला मॉडल मेरे हिसाब से वैल्यू फॉर मनी नहीं है।